काफी समय पहले की बात है, जंगल में एक शेर रहता था। वह जंगल का राजा था और उसकी दहाड़ से पूरा जंगल कांप उठता था। वह रोज शिकार करता और अपने इलाके पर राज करता। शेर शक्तिशाली था, लेकिन धीरे धीरे वह बूढ़ा हो गया और अब पहले जैसा तेज शिकार नहीं कर पाता था। उसकी हालत खराब होने लगी, क्योंकि अब उसे खाना ढूंढना मुश्किल हो गया था। उसी जंगल में एक चालाक लोमड़ी भी रहती थी। लोमड़ी जानती थी कि बूढ़े शेर के पास पहले सी ताकत नहीं रही, लेकिन फिर भी वह उसे खतरा मानती थी। लोमड़ी ने सोचा, अगर शेर से दोस्ती कर लूं तो उसकी मदद से मैं भी आसानी से भोजन पा सकती हूँ। यह सोचकर वह शेर के पास गई और बोली, महाराज, आप जंगल के राजा हैं, लेकिन अब उम्र के साथ आपको शिकार करने में दिक्कत हो रही है। मैं आपकी मदद कर सकती हूँ। शेर ने यह सुना और उसे लगा कि लोमड़ी की चालाकी उसके काम आ सकती है। उसने कहा, ठीक है, अगर तुम मेरी मदद करोगी तो मैं तुम्हें खाने के लिए हिस्सा दूंगा। लोमड़ी ने तुरंत हाँ कर दी। लोमड़ी ने शेर के लिए शिकार खोजना शुरू किया। वह रोज जंगल के कोनों में जाकर यह पता करती कि कौन से जानवर कहाँ हैं। फिर वह चुपके से उस जानवर को शेर के पास लाकर खड़ा कर देती और शेर उस जानवर को मारकर अपना पेट भर लेता। बदले में शेर लोमड़ी को भी खाने के लिए कुछ दे देता। कुछ दिन ऐसे ही बीते। शेर की हालत थोड़ी सुधर गई, लेकिन लोमड़ी बहुत चालाक थी। वह हर बार शेर से अधिक हिस्सा लेने की कोशिश करती और शेर को इसका पता नहीं चलता। एक दिन शेर ने देखा कि उसके हिस्से का भोजन कम होता जा रहा है, जबकि लोमड़ी अधिक मांस खा रही है। शेर को शक हुआ और उसने सोचा, लोमड़ी बहुत चालाक है, ये मेरी मदद करने के बहाने खुद ही ज्यादा खाना खा रही है। अब मुझे इससे छुटकारा पाना होगा। शेर ने लोमड़ी को सबक सिखाने की ठान ली। अगले दिन लोमड़ी हमेशा की तरह शिकार लाने निकली। वह एक नादान खरगोश को फंसाकर शेर के पास लाई। शेर ने उस खरगोश को देखा और तुरंत हमला कर दिया, लेकिन इस बार उसने लोमड़ी की ओर भी ध्यान दिया। जैसे ही लोमड़ी शेर के हिस्से से ज्यादा मांस लेने लगी, शेर ने जोर से दहाड़ मारकर कहा, अब बस बहुत हुआ। तुमने मेरी मदद का फायदा उठाया है और अब मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगा। शेर ने लोमड़ी को दौड़ाया और वह जान बचाकर भागी। लोमड़ी को समझ में आ गया कि उसकी चालाकी अब काम नहीं आएगी और उसे अपनी सीमा में रहकर ही काम करना चाहिए। उसके बाद से लोमड़ी ने शेर से दूर ही रहना शुरू किया और खुद अपने लिए शिकार करने लगी। शेर ने भी समझ लिया कि जरूरत से ज्यादा किसी पर भरोसा करना ठीक नहीं होता, खासकर जब वह वह इतना चालाक हो। इस तरह शेर और लोमड़ी दोनों ने अपनी अपनी गलतियों से सीखा और जंगल में फिर से संतुलन स्थापित हो गया।